प्रश्न है, इनमें से कौन सा त्यौहार या उत्सव पूर्णिमा से जुड़ा हुआ है? आपके ऑप्शन हैं option A Holi, option B Diwali, option C Eid ul Fitr या ऑप्शन डी ईस्टर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए होली। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करने के दौरान किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी को घातक चोट पहुंची थी? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए भगत सिंह को, ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन सी लाला लाजपत राय को या ऑप्शन डी चंद्रशेखर आज़ाद को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लाला लाजपत राय को। अगला प्रश्न है, यदि किसी को कोई दुर्घटना में चोट पहुंचती है और उसके घुटने का जोड़ टूट जाता है तो उसे निम्न में से किससे सलाह लेनी चाहिए? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए यूरोलॉजिस्ट से, ऑप्शन बी ऑर्थोपेडिक से, ऑप्शन सी अंकोलॉजिस्ट से या ऑप्शन डी पेडिशियन से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑर्थोपेडिक से। अगला प्रश्न है, ज्वार भाटा मुख्यतः किसके फलस्वरूप होता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए चंद्रमा के आकर्षण के कारण, ऑप्शन बी फेरल का नियम, ऑप्शन सी पृथ्वी की दबाव पद्धति या ऑप्शन डी समुद्री धाराएं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए चंद्रमा का आकर्षण। अगला प्रश्न है, पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए ऑक्सीकरण, ऑप्शन बी विद्युत अपघटन, ऑप्शन सी ऑस्मोसिस या ऑप्शन डी ओजोनीकरण। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी विद्युत अपघटन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए भाग एक, ऑप्शन बी भाग पाँच, ऑप्शन सी भाग आठ या ऑप्शन डी भाग नौ। आप अपने उत्तर देते रहिए और आगे चेक करते रहिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी भाग आठ। अगला प्रश्न है, मायोपिया यानी निकट दृष्टि दोष को कैसे ठीक किया जा सकता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए उत्तल लेंस से, ऑप्शन बी अवतल लेंस से, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण से या ऑप्शन डी अवतल दर्पण से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अवतल लेंस से। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वेद को रुद्र नामक शब्द का आरंभिक स्रोत माना जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए ऋग्वेद को, ऑप्शन बी सामवेद को, ऑप्शन सी अथर्ववेद को या ऑप्शन डी यजुर्वेद को। उत्तर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ऋग्वेद को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। अगला प्रश्न है।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को संविधान में संशोधन करने की अनुमति प्रदान करता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ऑप्शन बी अनुच्छेद दो सौ छप्पन, ऑप्शन सी अनुच्छेद दो सौ चौवन, ऑप्शन डी अनुच्छेद दो सौ बावन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। अगला प्रश्न है, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण मूलतः किसके द्वारा किया गया? आपके ऑप्शन हैं option A Akbar, option B Alauddin Khilji, option C Aurangzeb या ऑप्शन डी शेर शाह सूरी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी शेर शाह सूरी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कवक जनित रोग है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए दाद, ऑप्शन बी गलसुआ, ऑप्शन सी जलातंक या ऑप्शन डी मलेरिया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दाद। आपको जितने भी प्रश्नों के उत्तर बताए उन्हें देने की कोशिश कीजिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसमें फॉर्मिक अम्ल बहुतायत में पाया जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए नींबू में, ऑप्शन बी चींटी के डंक में, ऑप्शन सी सिरका में या ऑप्शन डी स्प्रिट में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चींटी के डंक में। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी नदी दक्षिण से आकर गंगा से जुड़ती है? आपके ऑप्शन हैं option A Gandak, option B Yamuna, option C Betwa या ऑप्शन डी घाघरा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बेतवा। अगर आप प्रतिदिन GK जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल shiksha Meri Dost को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो और नोट्स आप तक पहुंच सकें। अगला प्रश्न है, बुल और बियर शब्दों का प्रयोग किस में किया जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए योजना आयोग, option B stock exchange, option C विक्रय कर विभाग या ऑप्शन डी आयकर विभाग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी स्टॉक एक्सचेंज। अगर कोई प्रश्न आपकी समझ में नहीं आता है तो आप पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध पिंजौर गार्डन कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए शिमला में, ऑप्शन बी देहरादून में, ऑप्शन सी चंडीगढ़ में या ऑप्शन डी पंचकुला में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पंचकुला में। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, दोस्तों तक शेयर कीजिए और आने वाली वीडियो के लिए चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली नोट्स और वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद, पढ़ते रहिए।